Amul दूध पीता इंडिया, ये एडवर्टाइजमेंट तो आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा और कुछ ना कुछ जो है amul का प्रोडक्ट यूज़ भी किया होगा, जैसे दूध, दही, छाछ, घी, लस्सी या चीज़ हो गया, बटर वगैरह, कुछ तो यूज़ किया ही होगा। लेकिन यार amul ऐसा क्या करता है कि amul जो है टॉप की पोजीशन पे बैठा है। और भी तो कंपनीज है मार्केट में, Saras, parag, nestle, Mother Dairy वगैरह हज़ारों कंपनीज है, लेकिन amul ने ऐसा कुछ तो कर रखा होगा जो amul जो है टॉप पोजीशन पे होल्ड करके बैठा है और आज से नहीं हमेशा से टॉप पोजीशन पे है। तो यार आज करेंगे इस पर थोड़ी चर्चा। मैं आपका हर्ष बंक का welcome करता हूँ फिर नए वीडियो में। So let's start with the video guys. Amul को नाइनटीन फोर्टी सेवन में Dr. Verghese Kurien ने स्टार्ट किया था और उनको मतलब उनको ये चीज़ करने के लिए इंस्पायर किया था Sardar vallabbhai patel ने और Tribhuvan das patel ने। अब डॉक्टर Verghese Kurien के बारे में आपको थोड़ा सा बताते हैं। ये बहुत ही मतलब माइंडेड पर्सन है। ये उस टाइम यानी नाइनटीन फोर्टी सेवन या नाइनटीन फोर्टीज़ के टाइम पे ये जो है पी एच डी करके आए थे। कहाँ से? यू एस से। इन्होंने पूरी अपनी पढ़ाई जो थी मतलब post graduation, graduation and then P H D इन्होंने यू एस में one of the top university से करी थी। अब सोचो उस टाइम जहाँ लोग इंडिया में नहीं पढ़ते थे, ये यू एस जाके यू एस की टॉप यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए थे। तो इतने पढ़े लिखे लोग मिलना उस टाइम यार करीब नामुमकिन सा था और ये बहुत अच्छी शानदार सी एक जॉब करके अपनी शानदार सैलरी के साथ एक शानदार लाइफ बिता सकते थे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। और डॉक्टर वल्ल सॉरी अरे Sardar vallabbhai patel और Tribhuvan das patel के कहने पे जो है इस white revolution को अंजाम दिया। एक्चुअली Sardar vallabbhai patel का कहना था कि आप ही जो है इस मूवमेंट को जो है आगे बढ़ा सकते हो, क्योंकि इस टाइम यार इतने पढ़े लिखे लोग मिलना ना, ना मतलब ना के बराबर था और इस मूवमेंट को आगे बढ़ाने के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा पढ़ाई की ज़रूरत थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा पढ़े लिखे से एक समझदार इंसान की ज़रूरत थी। तो उनका कहना था कि यार आप ही जो है इस मूवमेंट को या इस चीज़ को जो है आगे लेके जा सकते हो, तो वो भी इसमें लग गए उनके कहने पर। बट अब बात ही आती है कि इस चीज़ को स्टार्ट करने के पीछे मोटिव क्या था या इस चीज़ को स्टार्ट करने के पीछे क्या आइडिया था। तो यार इस चीज़ को थोड़ा सा पहले से स्टार्ट करते हैं, मतलब शुरू से बात करते हैं। अराउंड नाइनटीन फोर्टी सिक्स जो किसान थे या जो दूध वाले थे उनका बहुत ज़्यादा शोषण हुआ करता था। शोषण किस तरीके से हुआ करता था कि मान लो जैसे किसान है या जो दूध वाला है उनको अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए शहर जाना पड़ता था और उसके लिए उनका काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल एक्सपेंस आता था। और उसके बाद भी वहाँ पर पहुँचने के बाद में वहाँ पर जब वो अपना माल बेचने जाते थे तो उनको जो मिडलमैन था उसको माल बेचते थे और वो उनको पूरा पैसा नहीं मिलता था। मतलब उनकी जो प्रोडक्ट है या जो भी उनका दूध हो गया, मतलब जो किसान की फसल होगी उसके अकॉर्डिंग उनको जो है जितना पैसा मिलना चाहिए वो नहीं मिलता था। वो कुछ भी रीज़न दे देते थे, जैसे मान लो आप लेट हो तो अब शाम होगी तो डिमांड ख़त्म होगी, अब कौन खरीदेगा, तो उसको कम पैसा दे रहे हैं, या फिर कहते थे भाई आपका दूध पतला है तो उनको कम पैसा मिल रहा है, वगैरह वगैरह हज़ारों रीज़न दे के उनसे जो है पैसा काटा जाता था या उनको कम पैसा मिलता था। तो इस तरीके से वो बहुत परेशान होते थे। अब दूसरा मतलब अब इस चीज़ को वो लोग कैसे रिजॉल्व कर सकते थे। और ये जो छोटे छोटे दूध वाले हैं इनके पास इतना पैसा नहीं होता था कि ये मतलब खुद एक बाइक लेके और घर घर जाके दूध बेच के आ सकें, क्योंकि यार मान लो ये लोग अगर बैंक से लोन लेते हैं, क्योंकि उस टाइम बैंक सिस्टम इतना अच्छा था नहीं कि इनको आसानी से लोन मिल जाए, और तो इनको लोन मिलना करीब करीब ना के बराबर था, उनके पास कुछ था तो नहीं कोलेटरल देने के लिए।
और मान लो ये बाहर जो साहूकार होते थे उनसे अगर पैसा लें तो उनका इंटरेस्ट रेट इतना ज़्यादा होता था कि फिर ये उस मतलब उस चीज़ में फंस जाते थे, उस इंटरेस्ट में फंस जाते थे। और ये लोग पढ़े लिखे होते नहीं थे तो मतलब ये लोग उसको समझ नहीं पाते थे और काफ़ी सारे लोग जो है इस चीज़ में फंस भी जाते थे। और उस टाइम इंडिया जो है मतलब ये वो टाइम है जब इंडिया जो है एक मिल्क डेफिशिएंट कंट्री हुआ करता था। मतलब इतना ज़्यादा मिल्क होने के बावजूद भी जो शहर है वहाँ पर लोगों को दूध नहीं मिल पाता था। और ये वो टाइम है जब इंडिया जो है न्यूजीलैंड जैसी कंट्री से जो है मिल्क इम्पोर्ट करता था। अब इन्होंने जो है इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक सहकारिता का मूवमेंट स्टार्ट किया। सहकारिता का मूवमेंट मतलब जो मिडलमैन था, जो पहले जिसको पहले दूध दे रहे थे उसको हटाया और खुद मिडलमैन बन गए। हटाया इन the sense मतलब खुद भी वही काम करने लग गए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि ये लोग भी जो है उनको कम पैसा दे रहे थे, उनसे जो है कमीशन ले रहे थे वगैरह वगैरह। ये लोग जो है मतलब ये एक सहकारिता के मूवमेंट पर काम कर रहे थे। अब इसमें क्या होता था, ये लोग जो किसान मतलब जो भी दूध वाले थे उनको एकदम एक्यूरेट अमाउंट देते थे उनकी दूध की क्वालिटी के अकॉर्डिंग। और इससे क्या होता था, देखो इससे किसानों को किस तरीके मतलब जो दूध वाले उनको किस तरीके से फ़ायदा है। उन लोगों को पहली बात तो शहर नहीं जाना पड़ रहा, ये इनको गाँव में उनका दूध बिक जाता है जहाँ पर वो रहते हैं, क्योंकि ये लोग जो है गाँव गाँव जाके उनसे दूध लेते थे। दूसरा, अब उसका टाइम बच रहा है तो वो लोग जहाँ पहले दो गाय रखते थे अब चार गाय रखने लग गए, तो इससे उनकी इनकम भी डबल आ गई है ना। और जो दूध है जो पहले न्यूजीलैंड से इंपोर्ट हो रहा था या दो दूसरी कंट्रीज से, तो वो महंगा पड़ता था। ऑफकोर्स या दूसरी कंट्रीज से लोगे तो लॉजिस्टिक वगैरह का चार्जेस जो है, इंपोर्ट टैक्स वगैरह हो गया, वो आते हैं, तो वो पैसा बच रहा था। तो जो कस्टमर्स हैं उनको भी सस्ता दूध मिलेगा, तो दोनों तरीके से फ़ायदा था। और जानता है amul का नाम कहाँ से आया? तो जो डॉक्टर Verghese Kurien है वो एक दिन अपने केमिस्ट के साथ बैठे थे, तो उससे बात कर रहे थे, तो मतलब उन्होंने पूछा कि यार इसका नाम क्या रखें। तो उनके जो केमिस्ट था उसने सुझाव दिया कि आपकी कंपनी का नाम क्या है, Anand milk union limited, right. तो इसको एक एब्रीवेशन कर देते हैं और नाम रख देते हैं amul. अब amul का मतलब क्या होता है, उन्होंने पूछा, भाई डॉक्टर Verghese Kurien ने जो है अपने केमिस्ट से पूछा कि amul का मतलब क्या है, तो उन्होंने कहा amul का मतलब है अमूल्य, जिसका कोई मोल ना हो। और उनको ये बात इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने उसी वक्त जो है अपनी कंपनी का नाम amul रख दिया। अब यार ये तो होगी बात पुरानी, लेकिन अभी जो है मतलब इस टाइम जो है amul को कौन चला रहा है, अभी amul के जो है लीडरशिप के मतलब अभी amul की लीडरशिप किसके अंडर है, तो अभी जो amul के जो प्रेजेंट मैनेजिंग डायरेक्टर है वो है R S Sodhi. अब R S Sodhi को जो है कोई ऐसा वैसा अगर नॉर्मल सा इंसान मत समझना, ये भी बहुत जो है माइंडेड इंसान है। इन्होंने पहले बत्तीस साल डॉक्टर Verghese Kurien के साथ काम किया और आज मतलब अभी जो इनके छः सात सालों में जो इन्होंने ग्रोथ दिखाई है किसमें, amul में, वो यार मतलब क्या ही बताऊँ उसके बारे में, पर इसको थोड़ी देर बाद इसके बारे में बात करेंगे। अभी हम आपको जो है amul का कोऑपरेटिव मूवमेंट समझाते हैं। इसमें तीन स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला मिल्क प्रोक्योरमेंट, मतलब जो गाँव गाँव जाके दूध वालों से जो है मिल्क लेना। दूसरा प्रोसेस एंड पैकेजिंग, और तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन। दूध ले लिया, पैक भी कर लिया, उसको बेचेंगे भी सही, तो डिस्ट्रीब्यूशन। अब इस प्रोसेस में जो है सबसे मोटा मतलब सबसे बड़ा जो मार्जिन होता है एट्टी परसेंट, वो मिलता है किसको, दूध वालों को, यानी जो Milkman है उसको।
और इतना बड़ा मार्जिन शायद ही कोई और कंपनी उनको दे रही होगी। तो वो लोग जो है अपना जो सारा दूध है वो सिर्फ amul को देते थे, मतलब ज़्यादातर लोग जो है amul को देते थे जहाँ तक amul की रीच थी। प्रोसेस एंड पैकेजिंग में जो उनका खर्चा आता था वो आता था पंद्रह परसेंट और जो डिस्ट्रीब्यूशन में वो आता था उनका पाँच परसेंट, सॉरी सिर्फ पाँच परसेंट में वो जो पूरा डिस्ट्रीब्यूशन अपना मैनेज कर लेते थे। और इसमें जो सबसे बड़ा जो मार्जिन, सबसे अच्छा जो प्रॉफिट है वो किसको मिल रहा है? Milkman को। तो उनके लिए तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। अब R S Sodhi sir पे आते हैं। उनके आने के बाद कंपनी में जो है एक जे कर्व देखने को मिला, मतलब कंपनी ने जो एक रैपिड ग्रोथ पकड़ी है। पर उन्होंने ऐसा किया क्या, तो उन्होंने जो है कुछ स्टेप्स लिए, कुछ चीज़ें बदली। उन्होंने जो प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस था, मतलब जो दूध लेने का प्रोसेस है, उसको एक्सपेंड कर दिया। इतना एक्सपेंड कर दिया कि पहले जहां वो लोग सिर्फ गुजरात में, मतलब गुजरात से प्रोक्योरमेंट कर रहे थे, आज वो पूरे इंडिया से प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं। सोच रहे हो कितना ज़्यादा एक्सपेंडिचर, मतलब एक्सपेंड कर दिया। और इस चीज़ को पूरा ऑटोमेट कर दिया। मतलब पहले जो है सिर्फ लोग बाग दूध की क्वालिटी वगैरह चेक करके जो है प्राइस डिसाइड कर रहे थे। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने मशीन्स लगा दी। जो मान लो जैसे दूध वाला आता है, वो दूध लेके आता है, देता है, वहाँ पर जो है उसकी ऑन the spot उस दूध की थिकनेस वगैरह चेक होती है, उसको उस अकॉर्डिंग, मतलब उस दूध की क्वालिटी के अकॉर्डिंग टोकन मिलता है और दूसरे काउंटर से उसको पैसा मिल जाता है। सोच रहे हो कितना फास्ट प्रोसेस और कितना जल्दी और कितना एक्यूरेट प्रोसेस हो रहा होगा ये। तो इस चीज़ को उन्होंने जो है अप्लाई किया। फिर उन्होंने जो है दूसरा प्रोसेस क्या किया, जो मतलब प्रोसेसिंग वाला पार्ट था उसको एकदम एक्सपेंड कर दिया, मतलब उसको एकदम फास्ट कर दिया, इंक्रीज़ कर दिया। और इससे क्या हुआ, मान लो प्रोक्योरमेंट ज़्यादा हो रहा है, फटाफट प्रोडक्ट जो है मतलब जो दूध है वो प्रोसेस भी हो रहा है, तो फटाफट जो है नए प्रोडक्ट्स बनेंगे। अब इसी इसी से जो उन्होंने सात सालों में, पिछले सात सालों में पचास नए प्रोडक्ट ऐड करें amul में। और अब यार प्रोडक्ट बना लिए, सब कुछ हो गया, अब बेचेंगे भी तो सही। तो उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन के प्रोसेस को जो है वो भी फास्ट कर दिया। अब बात आती है मार्केटिंग की। तो मार्केटिंग में इन्होंने जो है बहुत पैसा बचाया या बहुत माइंड गेम खेला, कुछ भी कह सकते हो आप। मार्केटिंग इन्होंने क्या करी, सिर्फ एक amul की मार्केटिंग, प्रोडक्ट हज़ार लेकिन मार्केटिंग एक नाम की, सारे जो मतलब सारे प्रोडक्ट्स हैं वो एक अम्ब्रेला के नीचे, किसके, amul के नाम के अम्ब्रेला के नीचे। तो अब मार्केटिंग हो रही किसकी, सिर्फ amul की, और प्रोडक्ट बिक रहे हैं सारे। और इससे मतलब इससे एक फ़ायदा तो हो ही रहा है कि भैया पैसा बच रहा है। अब यार एक प्रोडक्ट की मार्केटिंग में हज़ार प्रोडक्ट बेच रहे हो तो इससे पैसा तो बच ही रहा है, लेकिन इससे एक फ़ायदा और हो रहा है, इससे एक रब ऑफ इफेक्ट क्रिएट होता है। इसका मतलब क्या होता है कि मान लो कोई प्रोडक्ट है जो नहीं बिक रहा, मतलब कोई नया प्रोडक्ट आया मार्केट में, कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है और लोगों को नहीं पता भैया क्या है, उस पर विश्वास नहीं हो रहा। अब सोचो अगर वो किसी और नाम से बिक रहा होता तो क्या लोग उसको खरीद पाते हैं? नहीं। लेकिन अब वो amul के नाम से बिक रहा है तो लोग एक बार ट्राई करने के लिए उसको ज़रूर खरीदेंगे। और मतलब amul पे विश्वास है ना, तो उसी विश्वास का फ़ायदा उठ रहा है। और इसी के साथ साथ जो amul girl है उसने अभी जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है the longest running ad campaign में। मतलब इतने लंबे जो ऐड है, इतने लंबा सेम ऐड शायद ही आज तक किसी और कंपनी ने चलाया होगा। अब ये तो बात होगी कोविड के पहले की, यानी lockdown के पहले की। lockdown के टाइम क्या चला? lockdown के टाइम जहाँ सारी कंपनीज जो है अपना जो प्रोडक्शन है वो कम कर रही थी, amul एक्सपेंड कर रही थी। सोच रहे हो उस टाइम जहाँ सारी कंपनीज, मतलब सारी जो parag हो गया, nestle हो गया, मदर dairy हो गया, ये सब जहाँ कट कर रही थी अपने मतलब जो कॉस्ट है या जो अपने प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उन सब पे, वहाँ amul जो है एक्सपेंड कर रही थी। और एक्सपेंड क्यों कर रही थी सोचो। चलो पहले बात करते हैं वो लोग कट क्यों कर रहे थे।
तो यार जो इनका मतलब एक मेजर पार्ट था, जो मतलब रेस्टोरेंट्स होटल वगैरह में इनके प्रोडक्ट्स जाते थे, रेस्टोरेंट होटल बंद हो गए तो वो जो इनका पैसा मतलब वहाँ जो इनका जो जा रहा था प्रोडक्ट जा रहे थे वो जा नहीं पा रहे, तो इनको जो है उस चीज़ में कट करना पड़ा। लेकिन amul ने जो है इस चीज़ को कट नहीं करा, बल्कि नए प्रोडक्ट्स ऐड करे और ज़्यादा प्रोडक्ट और ज़्यादा मतलब एक्सपेंड ज़्यादा जल्दी बनाया, ज़्यादा एक्सपेंडिचर मतलब ज़्यादा एक्सपेंड करा। अब ये किया क्यों, इस चीज़ को समझते हैं। यार ये कहावत आप शायद सबने सुन रखी होगी कि जब एक दरवाज़ा बंद होता है तो हज़ारों नए दरवाजे खुलते हैं। सुनिए ना, amul ने इस मार इस चीज़ को समझ लिया और नया मार्केट ढूंढा। नया मार्केट क्या था, अब देखो जब lockdown है तो सारे लोग घर पे बैठे हैं और सारे लोग घर पे बैठे हैं तो लोग बाग मतलब जो है ज़्यादा डिशेस बनाते हैं, ज़्यादा चीज़ें खा रहे हैं, ज़्यादा चीज़ें बना रहे हैं और इस चीज़ों में जो है प्रोडक्ट्स तो यूज़ हो ही रहे हैं। तो जो amul के प्रोडक्ट्स हैं वो भी यूज़ हो रहे हैं। और इसी के साथ साथ अब जो है लोग बाग अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखने लगे थे और हेल्थ का ध्यान रखने लगे तो dairy प्रोडक्ट्स तो नंबर वन पे आने वाले हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए amul ने जो है बस amul को ये देखना था कि कौन से प्रोडक्ट्स की डिमांड जो है बढ़ने वाली है। उसने उस प्रोडक्ट्स के जो है एक्सपेंडिचर मतलब एक्सपेंडिचर सॉरी उसने उस प्रोडक्ट्स के जो प्रोसेस है मतलब जो बनाने का है प्रोडक्ट बनाने का उसको बढ़ा दिया और इतना बढ़ा दिया कि जो amul के जो प्लांट्स थे वो तो अपनी एक सौ पंद्रह परसेंट मतलब इतनी कैपेसिटी पे काम कर रहे थे। सोच रहे हो, जो उनकी फुल कैपेसिटी उससे पंद्रह परसेंट ज़्यादा पे काम कर रहे थे और जो मतलब उसको उनको जो है दूसरे प्लांट्स भी रेंट पे लेने पड़े उस टाइम। और आपको जान के हैरानी हुई कि amul की जो चीज़ था उसकी जो डिमांड थी वो अस्सी परसेंट तक बढ़ी, जो कॉटेज चीज़ थी उसकी डिमांड चालीस परसेंट बढ़ी और जो उनका कंडेंस मिल्क था उसकी डिमांड तो भाई सौ परसेंट तक बढ़ गई। सोच रहे हो कितना ज़्यादा मतलब डिमांड उनकी बढ़ चुकी थी। और यार अब जो दूसरी कंपनीज बंद हुई थी तो ऑफकोर्स लॉस तो होगा। लॉस किस तरीके से हुआ थोड़ी सी बात उसकी भी कर लेते हैं। जो दूध वाले थे उनकी कैटल से अब दूध देना बंद थोड़ी कर देगी भैया lockdown में, नहीं करेगी ना। तो वो जो दूध था अब उसका करें क्या, तो वो एक लॉस उनके लिए तो लॉस ही था। दूसरी बात, जो इन सारे प्रोसेस में जो मतलब उनकी लेबर लगी हुई थी वो सारे गए। और तीसरा लॉजिस्टिक वाले, इतना सारा लॉजिस्टिक वाले जो थे उनके उनका रोज़गार चला गया, उनकी इनकम बंद हो गई। लेकिन यार अब क्या करें, हर चीज़ के दो पहलू होते ही हैं। पर यार गजब है ना, जहाँ एक कंपनी जो है इतना ज़्यादा लॉस बना रही है, वहाँ एक कंपनी जो है हाईली प्रॉफिटेबल जा रही है और यहाँ मतलब प्रॉफिटेबल तो जा रही है, नए प्रोडक्ट्स भी लॉन्च कर रही है। सोच रहे हो। तो सिर्फ मार्केट को देखने वाला होना चाहिए, मार्केट में नीड है, आपको मार्केट समझना चाहिए। मतलब हर चेंज के साथ जो है मार्केट चेंज होता है, आपको उस चीज़ को समझना पड़ेगा। तो इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं और I hope को वीडियो पसंद आएगी। पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हम मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।